नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Amaira Yadav and I am a tarot card reader, numerologist and a vastu expert. और आज मैं आपके पास एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर के आई हूँ, आर्थिक तंगी। क्योंकि आर्थिक चीज़ों से तो सभी लोग तंग हैं, तो आज हम उसी बारे में बात करेंगे। तो आर्थिक जो तंगी है वो किस तरीके से आपके घर के अंदर जो छोटी-छोटी चीज़ें जिनको आप अनदेखा कर देते हैं, कैसे वो जो है आर्थिक तंगी आपके जीवन में लेकर के आते हैं और उनका समाधान कैसे किया जा सकता है, उस बारे में बात करेंगे। तो वास्तुशास्त्र के अनुसार प्रत्येक दिशा में रखी जाने वाली वस्तु का जो है अच्छा और बुरा प्रभाव आपके जीवन पर पड़ता है। अगर कोई वस्तु गलत दिशा में या गलत तरीके से रख दी गई हो तो उससे हमारे जीवन में काफी परेशानियां आ सकती हैं। वहीं सही दिशा में रखी गई चीजें हमारे को अपार लाभ भी देती हैं। आज आप जानेंगे कि घर में मौजूद कौन सी चीजें हमारे आर्थिक जीवन को प्रभावित करती हैं। सबसे पहले मैं बात करती हूँ झाड़ू के बारे में। हाँ जी, आप में से शायद कई लोग ये नहीं जानते होंगे कि झाड़ू जो है आर्थिक लिहाज से बहुत ही महत्वपूर्ण वस्तु मानी जाती है। झाड़ू को रखने का तरीका हमारे जीवन को प्रभावित करता है, इसीलिए झाड़ू को आप हमेशा एक ऐसे स्थान पर रखें जहां पर उस पर किसी की नजर ना पड़े, यानी कि उसको छुपा करके रखें। साथ ही उसको कभी भी खड़ा करके नहीं रखना चाहिए। शाम के समय झाड़ू लगाना वर्जित है। अब हम बात करते हैं कबूतर का घोंसला। वास्तु के अनुसार जिस घर में कबूतर का घोंसला होता है वहां दरिद्रता आती है। अगर घर में कबूतर का अंडा फूट जाए तो यह आर्थिक संकट का संकेत माना जाता है। इसलिए इस बात का खास करके ध्यान रखें कि कबूतर घर में घोंसला ना बनाने पाए। अब हम बात करते हैं कांटेदार पौधे की। काफी सारे लोग अपने घर में बहुत सारे कांटेदार पौधे लगा लेते हैं। घर में कभी भी ऐसे पौधे या पेड़ नहीं लगाने चाहिए जिनमें कांटे हों। इससे घर में आर्थिक समस्याएं उत्पन्न होना शुरू हो जाती हैं। साथ ही ऐसे पौधे जिनमें से दूध निकलता है वो भी घर में नहीं लगाने चाहिए। तीसरा हम बात करेंगे घर में जाले लगना या घर में कबाड़ का इकट्ठा होना। माना जाता है कि माता लक्ष्मी उस घर में कभी वास नहीं करती जहां कर भी साफ सफाई नहीं होती। इसीलिए अगर आप चाहते हैं कि माँ लक्ष्मी आपके घर में वास करें तो साफ सफाई का आपको खासकर ध्यान रखना चाहिए। यदि आपके घर में कबाड़ का सामान पड़ा है तो इसे जल्द से जल्द ठीक करवा लें या फिर बाहर निकाल दीजिए। वहीं घर में जाले भी ना लगने दें, इससे घर की आर्थिक स्थिति में बाधा उत्पन्न होने लगती है। इसी प्रकार से अगर घर में सीलन हो, जी कहा जाता है कि जहां घर की दीवारों में सीलन होती है वहां मां लक्ष्मी वास नहीं करती। तो ऐसे जो घरों में है वो आर्थिक तंगी की भी जो है बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। साथ ही जिस घर में नलों में से पानी टपकता रहता है वहां पर भी सदस्यों को आर्थिक परेशानियों का सामना करना पड़ता है। तो प्लीज मेक श्योर कि जो आपके घर की टैप्स हैं वो लीक ना कर रही हों, क्योंकि घर की जो टैप्स लीक करती हैं तो इसका मतलब है आपके खर्चे बढ़ जाते हैं। तो उनको रोकने के लिए आप अपने घर की टैप्स को अभी ठीक कराएं। धन्यवाद।